नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। राजनीति में वैसे तो भाषा की मर्यादा की बात करना ही आजकल बेमानी हो गई। पार्टी कोई भी हो, प्रदेश कोई भी हो, बहुत फ़र्क पार्टियों में, नेताओं में बहुत ज़्यादा है नहीं। कहीं थोड़ा आपको ज़्यादा संयम मिलेगा, कहीं बिल्कुल नहीं मिलेगा, कहीं थोड़ा संयम मिलेगा। लेकिन छोटे-मोटे नेता इस तरह की बयानबाजी करें और भाषा का संयम खो दें तो एक बात फिर भी समझ में आती है। लेकिन संवैधानिक पद पर बैठा हुआ कोई व्यक्ति अगर आपा खो दे, भाषा का ये संयम खो दे, अनुशासन खो दे, तो निश्चित रूप से चिंता की बात होती है। अगर कोई मुख्यमंत्री, चुना हुआ मुख्यमंत्री, लोकप्रिय मुख्यमंत्री किसी से ये कहे कि अगर गैर जिम्मेदाराना बात की तो जबान काट लूँगा, अब आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि गुस्सा कितना ज़्यादा है, आक्रोश कितना ज़्यादा है, और ज़रूर कोई वजह होगी, बेवजह तो नहीं हो सकता ये। मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था तेलंगाना पर और उस-, उसमें आपसे कहा था कि जो हुजूराबाद का बाई इलेक्शन है, ये तेलंगाना की राजनीति में बदलाव लाने की शुरुआत कर सकता है और उसके संकेत मिलने शुरू हो गए। तेलंगाना का जो राज्य का ये जो एकमात्र विधानसभा का उपचुनाव था हुजूराबाद का, वहाँ से चुनाव लड़ रहे थे बीजेपी के टिकट पर EtelaRajender कुमार। पहले वो, मैंने पहले भी बताया था, केसीआर के साथ थे। केसीआर यानी KChandrashekarRao जो मुख्यमंत्री हैं तेलंगाना के, उनके साथ थे। उनकी टीआरएस तेलंगाना राष्ट्र समिति जो पार्टी है उसके प्रमुख नेता थे। सरकार में नंबर 2 थे, वित्त मंत्री थे। फिर उनका विभाग बदल दिया गया, फिर उनको मंत्रिमंडल से हटा दिया गया, फिर उनको पार्टी से निकाल दिया गया। ये सब हुआ और उनको लगा कि उनकी जान को भी खतरा है, तो वो भागकर दिल्ली आए। अलग-अलग लोगों से मिले, उसके बाद बीजेपी के नेताओं से मिले, उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर लिया। बीजेपी के टिकट पर ये चुनाव उन्होंने लड़ा, चूँकि वो इस्तीफा दे चुके थे तो फिर से चुनाव लड़ रहे थे री इलेक्शन के लिए। और केसीआर ने इसको प्रतिष्ठा का प्रश्न बना लिया। पूरी सरकार लग गई कि कुछ भी हो EtelaRajender को हराना है और किसी भी सूरत में हराना है। तो इसलिए मैंने कहा था कि ये चुनाव बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि केसीआर ने इसको प्रतिष्ठा का प्रश्न बना लिया और केसीआर की पार्टी तेलंगाना राष्ट्र समिति ये चुनाव, उपचुनाव हार गई।
और बड़े मार्जिन से हार गई, लगभग तेईस हज़ार वोटों से। उसके बाद से KChandrashekarRao बौखलाए हुए हैं। मैं जिस संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति की बात कर रहा था वो KChandrashekarRao ही है। सात तारीख को, यानी इसी सात November को उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस तरह से बोले, अगर आपने लाइव सुना होता तो आपको समझ में नहीं आता कि ये आप मुख्यमंत्री की बात सुन रहे हैं किसी राज्य के या किसी ज़िले के कस्बे के नेता की बात सुन रहे हैं। उनकी नाराज़गी, उनका गुस्सा सबसे ज़्यादा फूटा जो BandiSanjayKumar हैं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष। उन्होंने कहा कि उसकी हैसियत क्या है, उसका कद मेरे बराबर नहीं है तो वो मेरे बारे में कैसे बोल सकता है। इससे शुरुआत की उन्होंने। फिर उन्होंने कहा मुझे परवाह नहीं है कि BandiSanjayKumar क्या बोलते हैं, कुत्ते तो भौंकते रहते हैं। इस तरह की तमाम बातें उन्होंने कही। BandiSanjayKumar ने धान उगाने के लिए किसानों से कहा। चंद्रशेखर राव जो है इससे पहले कह चुके थे कि धान उगाना यानी आत्महत्या को दावत देना। अब वो अपने बयान से पलट गए, अब वो भी चाहते हैं कि धान उगाए। तो समस्या क्या है, क्यों वो इस तरह की भाषा बोल रहे थे, क्यों इतने उत्तेजित थे, आक्रोशित थे, ये बताता हूँ। पहले क्या-क्या बोले वो सुन लीजिए। फिर उन्होंने कहा कि शायद BandiSanjayKumar का कोई बयान था जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर पैडी के, धान के किसानों को पैसा नहीं मिला तो गर्दन पकड़कर पैसा दिलवाऊंगा। तो उन्होंने कहा कि इसकी हिम्मत है कि मेरी गर्दन पकड़े, इसकी गर्दन के चार टुकड़े कर दूंगा। फिर BandiSanjayKumar का एक और बयान था कि उनके पास एक रणनीति है जिसके जरिए केसीआर को जेल भेजा जा सकता है। तो उन्होंने कहा कि मुझे जेल भेजोगे, ये तुम्हारी हैसियत, अगर मुझे जेल भेज दिया तो उसके बाद जिंदा रह पाओगे। अब आप सुनिए, एक मुख्यमंत्री विपक्षी दल के प्रदेश अध्यक्ष के बारे में ये सब बोल रहा है। KChandrashekarRao के बारे में आपको पता है कि वो समय-समय पर केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार की मदद करते रहे। जब भी क्राइसिस हुई, खासतौर से राज्यसभा में बीजेपी को जब भी मदद की ज़रूरत पड़ी, उन्होंने मदद की है। इसीलिए बीजेपी भी उनके खिलाफ बहुत ज़्यादा आक्रामक नहीं हुई। लेकिन इस उपचुनाव के नतीजे ने ये समीकरण पूरी तरह से बिगाड़ दिया। इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि अगर गैर जिम्मेदाराना तरीके से कोई बोलेगा तो उसकी ज़बान काट लूँगा। एक रिपोर्टर ने गलती कर दी सवाल पूछने की। उसने सवाल शुरू किया कि विपक्ष का आरोप है, बस इतना सुनना था कि आगे तो उन्होंने सुना ही नहीं। उन्होंने कौन विपक्ष, आदमी है, गधा है। अब आप लगातार भाषा के बारे में सुनिए, ये प्रदेश, एक प्रदेश का निर्वाचित मुख्यमंत्री बोल रहा है। उन्होंने कहा कल से, यानी 8 November से वो देश में आग लगाएंगे। क्यों लगाएंगे? ताकि बीजेपी की सरकार को बेनकाब कर सकें। अब भाई बीजेपी की सरकार को बेनकाब करिए, आप विपक्ष में हैं, आपका अधिकार है, जनतांत्रिक अधिकार है, लेकिन उसके लिए आग लगाने की क्या ज़रूरत है? वैसे केसीआर के बारे में बता दें कि उनका ये उलट पलट होना, उनका अपने बयान देना फिर यू टर्न लेना, ये बड़ा उनके, उनके साथ जो है सामान्य बात है बड़ी। आपको याद होगा जब वो अलग राज्य का आंदोलन कर रहे थे तो आखिर में उन्होंने कांग्रेस के सामने प्रस्ताव रखा कि अगर कांग्रेस अलग राज्य का, अलग राज्य बनाने को तैयार हो जाती है आंध्र का विभाजन करके, तो वो अपनी पार्टी का मर्जर कांग्रेस में कर देंगे, साथ चुनाव लड़ेंगे। कांग्रेस भी बड़ी खुश हो गई कि भाई इस पार्टी ने आंदोलन किया है, अलग प्रदेश के लिए अलग प्रदेश बनेगा तो सबसे ज़्यादा समर्थन इसके पास होगा, अगर मर्ज हो जाती है तो हमारी सरकार बन जाएगी। लेकिन जैसे ही राज्य का गठन हुआ, उन्होंने ठेंगा दिखा दिया कांग्रेस पार्टी को। नतीजा ये हुआ कांग्रेस दोनों जहां से गई, न तेलंगाना मिला न आंध्र मिला, दोनों प्रदेशों में हाशिए की पार्टी बन गई। हालत ये हो गई है कि पार्टी को प्रदेश अध्यक्ष के लिए आरएसएस के व्यक्ति को उधार लेना पड़ा। तो इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि पार्टी की स्थिति क्या है उस राज्य में जहां जब संयुक्त राज्य था तूती बोलती थी कांग्रेस पार्टी। 2004 और 2009 में केंद्र में मनमोहन सिंह की सरकार बनी, बहुमत हासिल कर सकी, उसमें सबसे बड़ा योगदान अगर कहें तो अलग-अलग राज्यों के हिसाब से तो वो आंध्र प्रदेश का था, संयुक्त आंध्र प्रदेश का। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कांग्रेस कहाँ पहुँची। लेकिन अभी बात तो केसीआर की हो रही है। इसी तरह जब तीन कृषि कानून बने तो उन्होंने पहले विरोध किया, कहा ये शहद में लिपटी हुई छुरी है और हम इसका समर्थन नहीं करते। फिर कुछ दिन बाद कुछ पता नहीं क्या हुआ, उन्होंने वो इसके समर्थन में आ गए और प्रदेश में लागू कर दिया। अब मांग कर रहे हैं कि ये तीनों कृषि कानून केंद्र सरकार वापस ले। इसी तरह से आयुष्मान भारत योजना, उन्होंने कहा ये बिल्कुल बेकार योजना है, इससे किसी को फ़ायदा नहीं होने वाला है। दो साल तक तेलंगाना में लागू नहीं होने दिया, उसके बाद लागू कर दिया। तो ये, ये जो उनका स्वभाव है उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनका व्यक्तित्व किस तरह का है। लेकिन सवाल ये है कि ये सब वो कर क्यों रहे हैं?
आज अचानक ये प्रोवोकेशन क्या हो गया? देखिए, केंद्र सरकार ने जो एक कदम उठाया है एक्साइज ड्यूटी घटाने का पेट्रोल और डीजल से, उसकी मार से बहुत लोग त्रस्त हैं। अभी तक उसकी महंगाई से आम लोग त्रस्त थे, अब उसके दाम कम होने से कई राजनीतिक दल और नेता त्रस्त हैं। कांग्रेस अभी तक तय नहीं कर पाई है कि उसके जो शासन के राज्य हैं सभी राज्यों में एक्साइज ड्यूटी कम होगी कि नहीं होगी। पंजाब में चुनाव है तो इसलिए पंजाब में कुछ दिन इंतज़ार करने के बाद जो है कम कर दिया, लेकिन राजस्थान ने फैसला नहीं किया, छत्तीसगढ़ ने कोई फैसला नहीं किया। केरल में जो है पिनराई विजयन जो लेफ्ट फ्रंट की सरकार है वो कह रहे हैं हम तो करेंगे ही नहीं। इसी तरह से आंध्र प्रदेश ने मना कर दिया है, तेलंगाना भी नहीं कर रहा है। तो उनको लग रहा है अब अब जो मुद्दा बीजेपी के खिलाफ सारा विपक्ष इस्तेमाल कर रहा था कि दाम घटाओ, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के दाम जो है आसमान छू रहे हैं, सब लोग महंगाई से त्रस्त हैं, इसकी वजह से महंगाई बढ़ रही है, इन, इन पेट्रोल और डीजल का दाम तो है ही जो परेशान कर रहा है, इसकी वजह से महंगाई पर ट्रांसपोर्ट और दूसरी चीज़ों पे जो फ़र्क पड़ रहा है, कम कर दिया। और कम किया केंद्र सरकार ने, उसके साथ ही बीजेपी शासित राज्यों ने और कम कर दिया। अब दबाव आ गया कि आपको कम करना चाहिए, उस दबाव को झेल नहीं पा रहे, तो इस तरह की अनर्गल बातें हो रही हैं। जो लोग आंदोलन चला रहे थे कि पेट्रोल और डीजल के दाम कम किए जाएं, वो कम होने के बाद और ज़्यादा नाराज़ हैं। अब उल्ट बात जो है, पासा जो है पलट चुका है। अब बीजेपी सवाल कर रही है कि आप अपने राज्यों में दाम क्यों नहीं कम कर रहे हैं। महाराष्ट्र ने भी नहीं किया है, पहले उड़ीसा ने मना किया था, लेकिन फिर उड़ीसा ने जो है दाम कम किए। तो मुद्दा कैसे उसको प्ले किया जाता है, इसका बड़ा असर होता है। बीजेपी ने पेट्रोल और डीजल के दाम जब तक वो उनको लग रहा था कि एब्जॉर्ब कर सकते हैं तब तक बढ़ने दिया। उसके बाद जैसे ही वित्तीय स्थिति ठीक हुई, टैक्स बॉयंसी हुई, जीएसटी कलेक्शन बढ़ा, सरकार की इस स्थिति में हुई, वित्तीय स्थिति ऐसी हुई कि वो इसका इसका जो है झटका झेल सके, इसके इसके शॉक को एब्जॉर्ब कर सके, एक्साइज ड्यूटी घटा के दाम कम कर दिए। अब विपक्ष के हाथ से इतना बड़ा मुद्दा चल चला गया, खास तौर से पांच राज्यों के चुनाव से ठीक पहले, तो तिलमिलाहट उसकी है। अब ये तो आलोचना कर नहीं सकते कि दाम क्यों घटा दिए, फिर से बढ़ाओ, क्योंकि हमको उससे राजनीतिक फ़ायदा हो रहा था। तो इस तरह से जो है वो खींच निकल रही। एक तो ये है। दूसरा, हुजूराबाद बाई इलेक्शन की हार का वो जो दंश है, वो जो मिटा देने की तमन्ना थी EtelaRajendra कुमार की, और वो फिनिक्स की तरह से उठकर खड़ा हो गया बीजेपी के समर्थन से। समर्थन क्या, अब तो बीजेपी के ही सदस्य हैं। ये, ये केसीआर को बर्दाश्त नहीं हो रहा है। इसके लिए वो केंद्र सरकार के खिलाफ जाने के लिए तैयार हो गए हैं, जो अभी तक नहीं गए थे। तो तीसरा कारण क्या है? तीसरा कारण है कि धान की खरीद में समस्या हो रही है तेलंगाना में, उस समस्या को हल नहीं कर पा रहे हैं केसीआर, उसकी नाराज़गी है, उस पर कोई बयान देता है, कोई सरकार के खिलाफ कुछ बोलता है, तो वो बिल्कुल आपे से बाहर हो जाते हैं। तो एक पेट्रोल डीजल के दाम कम करने के केंद्र सरकार के कदम ने अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग प्रभाव डाला है। ये इसका आर्थिक पक्ष तो है ही, दाम कम हुए तो लोगों को राहत मिली है, उम्मीद करना चाहिए कि जल्दी ही ट्रांसपोर्ट का के जो रेट है वो भी कम होंगे, तो उसका असर महंगाई पर पड़ेगा। फिर रिज़र्व बैंक को मदद, मदद मिलेगी इन्फ्लेशन टारगेटिंग में, इन्फ्लेशन को काबू में रखने में, और ये सब मिलकर इकॉनमी के लिए अच्छा है। इकॉनमी अच्छा करेगी तो बीजेपी की सरकार के लिए अच्छा है। तो बीजेपी की सरकार के लिए जो अच्छा है वो तो कैसे हो सकता है, वो तो नहीं होना चाहिए। इकॉनमी के लिए बुरा हो जाए, देश के लिए बुरा हो जाए, लेकिन बीजेपी की सरकार के लिए अच्छा हो, मोदी की सरकार के लिए कुछ अच्छा हो, ये, ये नहीं होना चाहिए। कुल मिलाकर सोच यही है कि मोदी को कैसे नुकसान पहुंचेगा और उस क्रम में और कितना नुकसान होता है दूसरे क्षेत्रों का, चाहे इकॉनमी हो, चाहे समाज हो, चाहे देश हो, उससे मतलब नहीं। अब केसीआर को याद आ रहा है कि चीन बॉर्डर पर बैठा हुआ है। भाई पेट्रोल के दाम घटे, उससे चीन के बॉर्डर पर बैठे होने से क्या मतलब है, दोनों का क्या कनेक्शन है? लेकिन यही होता है कि जब आपके पास कोई तर्क नहीं होता, कोई तथ्य नहीं होता है, तो आप इस तरह की अनर्गल बातों पर उतर आते हैं। फिर आप इस तरह से आपा खो बैठते हैं, संयम खो देते हैं, भूल जाते हैं कि आप एक संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं, उसकी एक मर्यादा है। वो मर्यादा ये मांग करती है कि आपका जो भी आपकी प्रतिक्रिया हो वो संयमित हो, आलोचना हो, तीखी आलोचना हो, इसमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन वो, वो संयम दिखना चाहिए, वो गरिमा नज़र आनी चाहिए जो संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति की होनी चाहिए। वो सब केसीआर ने खो दिया है। तो ये अभी आने वाले दिनों में आपको ऐसे दृश्य और दिखाई पड़ेंगे, कुछ और राज्यों में भी दिखाई देंगे। इंतज़ार कीजिए सिर्फ मार्च 2022 का, उसके बाद आप देखिए देश की राजनीति में किस तरह का परिवर्तन आता है। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।